हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे से होंगे। आज मैं बात करने वाला हूं Uttarakhand deled के syllabus और strategy के बारे में। strategy से पहले हम बात कर लेते हैं syllabus की। Uttarakhand deled में चार सब्जेक्ट से क्वेश्चंस आते हैं। पहला आपका है maths, दूसरा आपका है रीजनिंग, तीसरा आपका है टीचिंग एप्टीट्यूड या शिक्षण अभिरुचि, चौथा आपका है जीके। प्रत्येक सब्जेक्ट से पचास क्वेश्चन होते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होता है। तो टोटल जो आपका पेपर बनेगा वो दो सौ नंबर का आपका बनेगा। तो ये है Uttarakhand deled का टोटल syllabus. अब यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, यहाँ पे जो ऊपर के तीन सब्जेक्ट्स हैं, maths, रीजनिंग और टीचिंग एप्टीट्यूड, इन तीनों सब्जेक्ट्स का बहुत बड़ा रोल होगा आपके एग्ज़ाम को क्रैक करने में। इन तीनों में आपकी कमांड काफ़ी अच्छी होनी चाहिए, तभी जाकर आप एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। जब मैंने एग्ज़ाम दिया था तो मेरी maths और रीजनिंग इन दोनों सब्जेक्ट्स पर काफ़ी अच्छी कमांड थी और टीचिंग एप्टीट्यूड थोड़ा बहुत मैं कर लेता था, लेकिन जीके मुझे इतनी नहीं आती थी। लेकिन हमारे टाइम पे अच्छी बात ये हुई थी कि उस टाइम पर जीके काफ़ी टफ आ गई थी, जिसकी वजह से जीके में मेरे कम नंबर भी चल गए थे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं maths में मेरे उस टाइम पे 49 मार्क्स, रीजनिंग में 43 और टीचिंग एप्टीट्यूड में 44 और जीके में केवल 27 मार्क्स थे। तो लेकिन आपको क्या करना है, सारे सब्जेक्ट्स को साथ लेकर चलना है, क्योंकि आपने देखा होगा अभी जो लास्ट में एग्ज़ाम हुआ है 2021 वाला, उसमें कट ऑफ काफ़ी हाई गई है। आर्ट साइड की कट ऑफ एक सौ अट्ठावन और साइंस साइड की कट ऑफ 170 के लगभग गई है। इसलिए आपको सारे सब्जेक्ट्स को साथ लेकर चलना होगा और अच्छे से मेहनत करनी होगी, तभी जाकर आप एग्ज़ाम को क्रैक कर सकते हैं। अब बात करते हैं strategy की। सबसे पहले बात कर लेते हैं maths की, कि maths की तैयारी हम कैसे करें। सबसे पहला पॉइंट है प्रीवियस ईयर पेपर एनालिसिस। सबसे पहले आपको क्या करना है, Uttarakhand में अभी तक जितने भी डीएलएड के पेपर हुए हैं उन सभी पेपर की maths को एक बार देख लेना है, उसको एनालिसिस करना है। इससे आपको पता चलेगा कि किस टॉपिक से लगभग कितने कितने क्वेश्चंस मैथ में आ रहे हैं। दूसरा, आपको क्वेश्चंस का लेवल पता चलेगा कि हार्ड क्वेश्चंस आते हैं या फिर इजी क्वेश्चंस इसमें आते हैं। दूसरा पॉइंट आपका है topic wise R S Agarwal. अगर किसी को किसी पर्टिकुलर टॉपिक में कोई प्रॉब्लम है तो आप लोग आर एस अग्रवाल की बुक से उस टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं, या फिर कोई भी यूट्यूब चैनल आप देख सकते हैं जिससे आप उस टॉपिक को क्लियर कर पाएँ। Last and most important point है प्रैक्टिस। ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको maths में क्या करनी है, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। ये जो strategy है ये उन लोगों के लिए है जो लोग तैयारी शुरू कर रहे हैं या फिर जिनकी तैयारी maths में बहुत कम है। जिनकी तैयारी maths की बहुत अच्छी है वो लोग केवल प्रैक्टिस पे अपना फोकस करेंगे।
इसके बाद अगर मैं बात करता हूँ रीजनिंग की, तो रीजनिंग में भी सेम है, प्रीवियस ईयर पेपर आपको सभी सब्जेक्ट्स के देखने हैं। उसके बाद प्रैक्टिस आपको करनी है और अगर कोई टॉपिक आपका कमज़ोर है उस टॉपिक को आप आर एस आर एस अग्रवाल की एक बुक आती है रीजनिंग की, उससे देख सकते हैं या फिर किसी भी यूट्यूब चैनल से आप उस पर्टिकुलर टॉपिक को देख सकते हैं। इसके बाद आपका आता है टीचिंग एप्टीट्यूड। टीचिंग एप्टीट्यूड का भी बहुत बड़ा रोल होता है इस एग्ज़ाम को क्रैक करने में, क्योंकि काफ़ी आसान आती है। सबसे पहले आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर पेपर आपको इसके देख लेने हैं। तीन अभी तक प्रीवियस ईयर पेपर हो चुके हैं, तो आप तीनों पेपरों को एक बार देख लेना कि किस तरीके के क्वेश्चंस उसमें आते हैं। टीचिंग एप्टीट्यूड में एक चीज़ आपको और ध्यान रखनी है, इसमें आपको जो है बच्चे को केंद्र में रखना है, अर्थात बच्चे के बारे में जहाँ पर बुरा बोला जा रहा हो वहाँ पर वो वाला ऑप्शन आपका क्या होगा, गलत हो जाएगा, या बच्चे को आपको क्या करना है, भगवान इसमें मानना है। इसके बाद दूसरा पॉइंट आपका है CTET, CDP and subject pedagogy. Previous year paper करने के बाद अगर आपको फिर भी टीचिंग एप्टीट्यूड में दिक्कत होती है तो आप सीटेट की जो मैराथन्स हैं, यूट्यूब पे पड़ी होंगी सीटेट की मैराथन्स, ओनली सीडीपी की और दूसरा जो सब्जेक्ट पेडागोजी होगी वही आपको करनी है। उसके बाद आपका है, अगर इससे भी आपका काम नहीं बनता है तो आप लोग सीटेट के प्रीवियस ईयर पेपर कर सकते हैं। उसमें भी आपको केवल जो सीडीपी यानी चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडागोजी है उसके क्वेश्चंस या फिर जो सब्जेक्ट पेडागोजी है उसके क्वेश्चंस आपको एक बार देख लेने हैं। लास्ट में आप देखिए सीडीपी या जो पेडागोजी है इनमें से आपको केवल कैसे क्वेश्चंस देखने हैं, ओनली एप्लीकेशन बेस्ड पेडागोजी आपको इसमें से देखनी है। मतलब जो फैक्चुअल क्वेश्चंस है कि जीन पियाजे ने इस अवस्था में क्या दिया था, ऐसे क्वेश्चंस आपको नहीं देखने हैं। आपको केवल एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन देखने हैं कि अगर एक बच्चा, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, अगर एक बच्चा कक्षा में शोर करता है तो आप एक शिक्षक के रूप में क्या करेंगे। इस क्वेश्चन के जो ऑप्शंस होंगे वो कुछ इस प्रकार होंगे कि आप बच्चे को मारकर बिठा देंगे, बच्चे को आप बाहर भगा देंगे, या फिर आप बच्चे से उसके शोर करने का कारण जानेंगे। तो इसका राइट आंसर आपका होगा तीसरा वाला कि बच्चे से हम उसके शोर करने का कारण जानेंगे। तो इस तरीके के क्वेश्चन जो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन होंगे उन क्वेश्चंस को हमने जो मैराथन्स हैं उनसे या फिर जो पेडागोजी है सीटेट की उससे हम इन क्वेश्चंस को एक बार देख लेंगे। दूसरा मैंने लिखा है फैक्चुअल क्वेश्चंस आपको नहीं देखने हैं। फैक्चुअल क्वेश्चंस में आते हैं जैसे कि जीन पियाजे ने दूसरी अवस्था में क्या दिया था, या जो जो सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत है वो किसने दिया था, इस तरीके के क्वेश्चंस आपको नहीं देखने हैं। लास्ट में आपका आता है सामान्य ज्ञान यानी जीके। तो जीके के भी सेम है। सबसे पहले आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको देखने हैं। इसके बाद आप क्या कर सकते हैं, लूसेंट की बुक, जिन्होंने तैयारी नहीं की है वो लोग लूसेंट की बुक से देख सकते हैं। लूसेंट की बुक से आपको इस बुक को आपको पढ़ते रहना है, कम से कम दो तीन बार आप इसको पढ़ना। आपको लगेगा कि समझ में कुछ नहीं आ रहा है, बोरिंग भी आपको ये बुक लगेगी, लेकिन आप इसको पढ़ते रहना। आपके क्वेश्चंस पेपर में कुछ कुछ क्वेश्चंस आपके पेपर में इससे हो जाएंगे। दूसरा आपका आगे है करंट अफेयर, तो करंट अफेयर भी आपको करके जाना है। और लास्ट में आपका है अदर सोर्सेस। लूसेंट के अलावा कोई अदर सोर्सेस आपके हैं, अगर यूट्यूब पर कोई अच्छा पढ़ाते हैं तो आप वहाँ से जीके के क्वेश्चंस देख सकते हैं। इसके बाद अगर आगे मैं बात करूं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, आपके पास टाइम की अभी बहुत कमी है क्योंकि मई में आपका पेपर होना है, आपके पास केवल दो या ढाई महीने हैं, तो आपको सारे सब्जेक्ट्स एक साथ करने होंगे, ठीक है। मतलब अगर आप मैथ्स कर रहे हैं और मैथ्स कहीं आप सोच रहे हैं कि मैं टॉपिक वाइज कर लेता हूं कि आज परसेंटेज पढ़ लूँगा, कल प्रॉफिट एंड लॉस लेता हूं, तो ऐसे करके आपका टाइम काफ़ी वेस्ट हो सकता है। तो आपको सारे क्वेश्चन, सारे जो सब टॉपिक्स हैं उन सभी टॉपिक्स के क्वेश्चंस एक साथ सॉल्व करने होंगे। जैसे पांच आपने प्रॉफिट एंड लॉस के कर लिए, पांच आपने परसेंटेज के कर लिए, पांच आपने एसआई के कर लिए, पांच आपने सीआई के कर लिए, तो एक दिन में आप कम से कम अगर पंद्रह चैप्टर होंगे तो पंद्रह पंजे पिचहत्तर क्वेश्चंस आपको एक दिन में कम से कम सॉल्व करने होंगे। आगे अगर मैं बात करूं मॉक्स की, हफ्ते में आपको कम से कम दो या तीन मॉक टेस्ट आपको इसके देने होंगे। इससे क्या होगा, इससे आप सारे सब्जेक्ट से जो है कनेक्टेड रहेंगे और आपकी तैयारी अच्छी होती चलेगी। चाहे आपके मॉक्स में नंबर आए चाहे ना आए, आपको मॉक्स देते रहने हैं और मॉक्स आपको टाइम के हिसाब से देना है। जैसे आपने ढाई घंटे का पूरा मॉक दिया और उसके बाद आपको क्या करना है, लगभग पाँच या छः घंटे तक उस मॉक टेस्ट को आपको एनालिसिस करना है कि जो आपके क्वेश्चन सही हुए हैं वो सही क्यों हुए और जो गलत हुए हैं वो गलत क्यों हुए हैं। इसका मतलब ये है कि आप, आपको उनके आंसर्स आपको देखने हैं और साथ-साथ में याद भी करते चलने हैं। आगे बात करते हैं सभी सब्जेक्ट्स को लेकर चलना है। मैंने पहले ही बताया था कि आपके पास टाइम बहुत कम है, तो आपको सभी सब्जेक्ट को पढ़कर चलना होगा, ठीक है, तभी जाकर आप एक अच्छा स्कोर एग्जाम में कर सकते हैं। तो ये था Uttarakhand deled का syllabus और strategy. अगर आपको डिटेल में इसकी strategy देखनी है या आपको maths की strategy देखनी है तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देता हूं, क्योंकि मैंने दूसरे चैनल पर ये सारी strategy आपके लिए बना रखी है, तो आप वहां पर जाकर इसको देख सकते हैं। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.